दीपो में दिखी देश की एक ताहर किसी ने दिया नरिंद मोधी का साथ। मनला में प्रधान मंत्री नरिंद मोधी की अपील पर घरों के बर्फ बुजा कर दीप, मौमबत्या, मोबाइल की फ्रेश से रोशनी करने पर सभी लोग अपने घर के आंगन, बालकनी या छट पर आ गए इस दोरान दीपावली का वह नजारा देखने को मिला जो इससे पहले शायद ही कभी देखने को मिला हो, वहीं भारत देश की एकता भी इन दीपो और टिम्टिमाती रोशनी में नजर आई, जिसने करोना वाइरस से लड़ने के लिए हर किसी को एक जुट कर दिया, सभी ने मोधी की अपील पर पूरी तरह साथ देते हुए इस एक मुहिम को रं आई देते हैं अज माननी प्रधनमंतरी ने जो एक आवाहन किया था कि पूरे विस्व में फैली हुई एक महामारी वेस्विक महामारी कोरोना को हमको खतम करना है इसके लिए सबके अपने अपनी परंपराएं हैं हर अपने देश की हिंदुस्तान चुकि एक परंपराओं भरा देश है औ और हमारी अपनी परंपराएं जो उनसे हम अपने देश को जीवित रखते हैं और आज का ये जो कारक्रम है ये कहीं ने कहीं एक दूसरे को संजोने का एक दूसरे को जोडने का और सकरात्मक पहलु को फैला के इस बैस्विक महामारी को इस देश से खतम करने का संदेश था और मनी देश के प्रधान मंतरी ने ये जो संदेश दिया इसको आज पूरे देश ने बिलकोल एकात्मा के सूत्र में पिरो दिया है जैसा कि 22 तारिक को हुआ था कि पूरे देश में लगडाउन था वैसा ही आज ये 9 मिनिट का जो दीप प्रजलन था हमारे देश में एक परंपरा है ये माना जाता है कि कहीं ने कहीं हम किसी भी विपत्ती में होते हैं किसी परिस्थिती में हमारे विरोध में होती है तो हम दीप प्रजलन कर एक आवाहन करते हैं यह हमारे देश के प्रधान मंतरी का एक आवहान था कि किसी तरीके से इस संपूर्ण देश से यह बिमारी चली जाए और यह हम एक दीप प्रजुलन कर यह मनाते हैं इश्वर से प्रात्ना करते हैं कि पूरा देश संपन रहे शुकी रहे और यह महामारी हमारे देश से दूर बढ़ जाए.